नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Dabangg Lawyer यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त एडवोकेट हर्षवर्धन देशमुख From पुणे महाराष्ट्र। तो दोस्तों आज हम देखेंगे The Maharashtra Police Act का लास्ट वीडियो, मतलब इस एक्ट के ऊपर का हमारा लास्ट वीडियो, और इसमें हम देखेंगे Offences and Punishment, ठीक है। और इस ये जो चैप्टर है Maharashtra Police Act का, उसमें बहुत सारे Offences दिए और बहुत सारे पनिशमेंट्स हैं। तो लगभग चालीस से चालीस से पचास सेक्शंस या आप Offences बोल सकते हो, इसमें आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन हमने कुछ ही इम्पॉर्टेंट सेक्शंस या सेक्शंस या इम्पॉर्टेंट Offences और उसकी पनिशमेंट्स आपके लिए लाई है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते बिना कोई टाइम गवाए। तो सबसे पहला मैंने यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पॉइंट वन लिखा है और उसमें उसमें लिखा है Offences and Punishments under section 99 to 170। तो मैंने इसलिए ऐसा लिखा है क्योंकि From sections 99 to 116 Offences दिए गए हैं, और जो 117 का जो सेक्शन है वो सीधे तौर पर जो सारे Offences है From 99 टू 116 उसकी पनिशमेंट 117 में दी है, ठीक है। तो देख सकते हो आप penalties section 117, violating any of the above provisions may result in fine of up to 100 rupees. तो 100 रुपीज़ तक का फाइन आपको होगा, कौन से Offences के लिए, From सेक्शन 99 टू 116। तो चलिए सीधे तौर पर रीड करते हैं, इसमें इसमें कुछ डिफ़िकल्ट ऐसा कुछ है नहीं, तो सिर्फ हम रीड करेंगे और आगे बढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला ऑफेंस है रोड रूल्स फॉलो नहीं करना, ठीक है। सेकंड ऑफेंस है जानवरों को अनअटेंडेड छोड़ना, लिविंग एनिमल्स अनअटेंडेड। तीसरा कॉजिंग ऑब्स्ट्रक्शन बाय एनिमल्स, ठीक है। चौथा exposing animals for hire hire और सेल, ठीक है। पांचवा causing obstruction in public spaces. छठा blocking footpaths. Seven performing in public spaces, मतलब कौन से परफॉर्मेंस, पब्लिक जगह में परफॉर्मेंस या या एड्स दिखाना जो रुकावट पैदा करे, ठीक है। Doing offensive acts in public, letting loose dangerous animals. Nine यानी खतरनाक जानवरों को छोड़ देना, जैसे डॉग्स हो गए, जैसे खतरनाक जो डॉग मतलब जो काटते हैं ना, उनको ऐसे छोड़ देना। Tenth bathing in prohibited places, मतलब प्रोहिबिटेड जगह पर नहाना। डिफ डिफाइलिंग वाटर यानी पानी को गंदा करना। ट्वेल्थ ऑब्स्ट्रक्टिंग बाथर्स, मतलब बाथर्स को ऑब्स्ट्रक्ट करना, यानी नहा रहे लोगों को डेजिग्नेटेड एरियाज में तंग करना। Thirteen indecent behaviour in public, indecent behaviour in public. Fourteenth obstructing और अनोइंग पैसेंजर्स। फोर्टीन्थ क्या है, पैसेंजर्स को ऑब्स्ट्रक्ट करना या तंग करना।
Fifteenth provoking breach of peace, मतलब शांत, शांति भंग करने वाली हरकतें। सिक्सटीन फ्लाइंग काइट्स डेंजरसली, पतंग उड़ाना डेंजरसली। पब्लिक न्यूसेंस तो आपको पता है, और डिसरिगार्डिंग नोटिसेस जैसे कि स्मोकिंग, स्मोकिंग और spitting in places where it is prohibited by notice, यानी जहाँ पर नोटिस लगा हो वहाँ स्मोकिंग या थूक, थूकना, नोटिस के, नोटिस की अवहेलना करना। तो इन सब जो मैंने अभी 18 ऑफेंसेस देखे, 18 ऑफेंसेस हमने जो रीड किए, उन सब की पेनल्टीज क्या है? सिर्फ सौ रुपीज़, अप टू सौ रुपीज़ इन सेक्शन 170। और अब, अब जो बाकी के सेक्शंस या बाकी के जो ऑफेंसेस है उसको मैंने इस तरीके से चार्ट में, मतलब चार्ट बनाया, उसका बहुत मेहनत ली है मैंने। तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करो और शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलना, क्योंकि बहुत मेहनत की है मैंने इस वीडियो बनाने में, ठीक है, नोट्स बनाने में बहुत मेहनत की है। तो चलिए सीधे तौर पर रीड करते हैं, एज सच कुछ डिफिकल्ट है नहीं। तो सेक्शन 118 बात करता है फेल्योर टू कन्फाइन और restrain cattle between one hour after sunset and sunrise, यानी कैटल को सनसेट के एक घंटे के बाद से सनराइज तक कन्फाइंड या रिस्ट्रेंट नहीं करना, ठीक है। तो यहाँ पर अगर ये पहली बार ऑफेंस हुआ, first offence up to one month imprisonment और थ्री हंड्रेड रुपीज़ फाइन, और बोथ हो सकते हैं, तो दोनों हो सकते हैं। सेकंड और सब्सिक्वेंट अगर ऑफेंस हो तो छः महीने की जेल और पाँच सौ रुपये का फाइन, या दोनों हो सकते हैं। 118 1A section compensation for damage caused by cattle trespassing. Cattle trespass होने से अगर कोई नुकसान हो जाए तो उसका compensation up to 250 compensation and cattle may be forfeited to the state, यानी एक सेक्शन 118 250 तक का कॉम्पनसेशन और कैटल को स्टेट के नाम पर फोरफिटेड किया जा सकता है। सेक्शन 190 क्रुएल्टी टू एनिमल्स, तो उसके लिए जैसे कि बीटिंग और वर्किंग इल ट्रीटिंग एनिमल्स को देना, तो उसके लिए up to one month imprisonment और हंड्रेड रुपीज़ फाइन, या दोनों भी हो सकता है। विलफुल ट्रेसपास अगर हो, entering premises with, without a valid excuse, तो उसके लिए बीस रुपये का फाइन अप टू बीस रुपये हो सकता है। या फिर सेक्शन 121 बोलता है giving a false fire alarm और डैमेजिंग अ फायर अलार्म, जो फायर अलार्म होता है फॉल्स फायर अलार्म देना या डैमेज करना, तो उसके लिए तीन मंथ की इम्प्रिजनमेंट, हंड्रेड रुपीज़ का फाइन, या दोनों भी हो सकता है। One twenty two being found under suspicious circumstances between sunset and sunrise, यानी सनसेट और सनराइज के बीच में सस्पिशियस हालत में पाया जाना, तो उसके लिए one month to one year imprisonment है और fine up to rupees five hundred. One hundred twenty three carrying weapons और offensive substances without authority, without authority weapons और ऑफेंसिव सब्सटेंसेस को कैरिंग करना, तो उसका पनिशमेंट क्या है, डिसआर्म्ड बाय पुलिस And the weapon forfeited, fine up to five rupees five hundred. तो सेक्शन 123 के, की जो पनिशमेंट है, पुलिस द्वारा डिसआर्म करना, यानी जो हथियार है वो वगैरह डिसआर्म करना, वो ले लेना वापस, और पाँच सौ रुपये तक का फाइन है। 124 possession of property with no satisfactory account of its origin, यानी ऐसी प्रॉपर्टी का पोजीशन जिसके ओरिजिन का सेटिस्फैक्ट्री जवाब नहीं हो, तो उसके लिए up to three months imprisonment और फाइव हंड्रेड रुपीज़ का fine. Section 125 taking spirits into a hospital barker barkers और वार वेसल विदाउट परमिशन, तो उसके लिए अप टू टू मंथ इम्प्रिजनमेंट है। Section 125 hospitals sorry hospital barracks या वॉर वेसल्स में बिना परमिशन के स्पिरिट ले जाना, ठीक है। सेक्शन 125। 126 है failure to report possession of suspected stolen property by pawn brokers, dealers etcetera. तो पॉन ब्रोकर्स, डीलर्स एक्सेट्रा द्वारा सस्पेक्टेड स्टोलन प्रॉपर्टी का पोजीशन पोजीशन रिपोर्ट नहीं करना, तो हर आर्टिकल के लिए 50 तक का फाइन है। 127 सेक्शन अल्टरिंग और डिफेसिंग सस्पेक्टेड स्टोलन प्रॉपर्टी, यानी सस्पेक्टेड सस्पेक्टेड स्टोलन प्रॉपर्टी को अल्टर या डिफेस करना, उसके लिए तीन साल तक की जेल या फाइन है, या दोनों भी हो सकता है। 128 taking pledges from children under 14 years, यानी शपथ लेना From children under 14 years, उसके लिए सौ रुपीज़ का फाइन है, अप टू सौ rupees. 129 allowing disorderly conduct in allowing disorderly conduct in public amusement places. 129 public amusement places में डिसऑर्डरली कंडक्ट अलो करना, उसके लिए हंड्रेड रुपीज़ तक का फाइन है। Cheating at games, cards, dice, तो उसके लिए punishment under section four fifty of IPC, ठीक है। वन थर्टी ए जो बात करता है गैम्बलिंग इन द स्ट्रीट, उसके लिए फाइन अप टू फिफ्टी और रिलीज विथ एडमोनिशन, ठीक है। वन थर्टी वन ए जो बात करता है फेलियर टू ऑब्टेन और renewal lease of lease for public entertainment और registration for an eating house within the prescribed period, यानी पब्लिक एंटरटेनमेंट या ईटिंग हाउस के लिए लाइसेंस ऑब्टेन या रिन्यू नहीं करना प्रिस्क्राइब्ड पीरियड में, तो उसके लिए पचास रुपये तक का फाइन है। कोर्ट ऑर्डर को कंप्लाई नहीं करना करने पर एक मंथ की एक मंथ तक की जेल या दो सौ रुपये का फाइन या दोनों भी हो सकते हैं। 131 A A licence is liability for acts committed by servant at a place of public entertainment, यानी पब्लिक एंटरटेनमेंट जगह पर सर्वेंट के द्वारा किए गए एक्ट्स के लिए लाइसेंसी की जिम्मेदारी। तो same punishment as for the actual offender unless precaution were taken to prevent the offence, यानी सेम पनिशमेंट जैसे एक्चुअल ऑफेंडर को मिलेगी अगर ऑफेंस प्रिवेंट करने के लिए प्रिकॉशन नहीं लिया गया, ठीक है। 142 एंटरिंग और overstaying in an area after being directed to remove oneself, यानी किसी एरिया में बिना इजाज़त घुसना या वहाँ रुकना जब वहाँ से हटने का ऑर्डर दिया गया हो, तो उसके लिए दो साल तक की जेल, मिनिमम सिक्स मंथ्स है और फाइन है। तो 143 B holding dangerous performances like being sealed और बरीड अंडरग्राउंड विदाउट परमिशन, यानी डेंजरस परफॉर्मेंस करना करना जैसे बिना परमिशन के अंडरग्राउंड सील या बरी होना, उसके लिए एक साल तक की जेल या फाइन या दोनों हो सकता है। Section 144 neglect to refuse, neglect और refusal to serve a special police officer, यानी स्पेशल पुलिस ऑफिसर के रूप में सर्व करने से इनकार या निगलेक्ट करना, उसके लिए रुपीज़ पचास तक का fine. Section 145 false statement और एम्प्लॉयमेंट और मिसकंडक्ट बाय पुलिस ऑफिसर, तो उसके लिए imprisonment up to three month और fine up to hundred rupees. 146 failure to return a certificate of appointment और अदर पुलिस आइटम्स, तो जो सर्टिफिकेट ऑफ अपॉइंटमेंट और जो पुलिस आइटम्स है उसको रिटर्न करने में फेल हो जाना, तो उसके लिए एक मंथ की इम्प्रिजनमेंट अप टू वन मंथ और fine up to two thousand sorry two hundred या दोनों भी हो सकता है। One one forty seven vexatious actions by police officer, जैसे कि एंट्री सर्च सीजर में, तो इम्प्रिजन इम्प्रिजनमेंट में अप टू सिक्स मंथ्स और फाइन अप टू फाइव हंड्रेड और both. One forty seven. One forty eight one forty eight section vexatious delay in forwarding an arrested person to the magistrate, यानी देर से डिले करना, ठीक है, मैजिस्ट्रेट के सामने जाने में उस अरेस्टेड पर्सन को देरी से ले जाना थोड़ा इन शॉर्ट। तो इम्प्रिजनमेंट अप टू सिक्स मंथ्स और fine up to rupees five hundred और both. Last section one hundred forty nine A unauthorised use of police uniform और any part of it, unauthorised use of police uniform, police uniform का unauthorised use, fine up to rupees two hundred, ठीक है। तो इस तरीके से भी हमने बहुत सारे पनिशमेंट्स देखे, ऑफेंसेस देखे। तो हमने मतलब एज सच कोई डीप डीप जाके नहीं देखा कोई सेक्शन, सिर्फ ऊपर ऊपर से रीड किया क्योंकि वो आसान है, इतना कोई डिफ़िकल्ट समझने के लिए नहीं था, इसलिए जल्दी से हमने ये वीडियो ख़त्म किया। क्योंकि अगर हर सेक्शन के हर ऑफेंस में डीप जाने की अगर कोशिश करते तो एक घंटे का वीडियो तो कम से कम बन जाता, ठीक है। तो मैंने शॉर्टकट और जो Offences एंड पनिशमेंट का टॉपिक है मैंने कवर किया।
ये जो मैंने ये चार्ट जो है, ये जो टेबल है बनाने में बहुत मेहनत ली है और इसलिए आपका एक लाइक तो बनता है, वीडियो को शेयर ज़रूर करना और सब्सक्राइब भी करना भाई, बहुत मेहनत ली है। लगभग दो तीन दिन तक मैंने नोट्स बनाए, एक ही नोट्स, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले अब Maharashtra Police Act तो ख़त्म हो गया है, अब जो आगे वाला नया Criminal Minor Act होगा उस पर अब, अब क्या हो गया, वीडियोस आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में।